आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक इस Sex education की बात करेंगे कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। तो ये बड़ा ही गंभीर मसला है। मैंने अभी संभोग से समाधि तक का रिव्यू किया था, आपको पता ही होगा, ओशो की किताब। तो सोशल जस्टिस, सेक्सुअल एजुकेशन और नीड ऑफ our times, ठीक है। आपको बता दूं कि पहली बात तो जीएस पेपर वन टू के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही है। तो इसमें ये एक आर्टिकल आया था और उसका मैं आपको एक रिव्यू दे रहा हूं। तो यूएनडीपी रिपोर्ट के हिसाब से जो औरतें हैं, ठीक है, जो वुमेन हैं, वो लगभग छह गुना ज्यादा टाइम अपने डोमेस्टिक काम के लिए करते हैं। और इस पे काफी बवाल भी उठा था कि डोमेस्टिक जो काम होते हैं उसमें औरतों को पैसा नहीं दिया जाता, तो पैसा देना शुरू करो। जितना मुश्किल घर का काम होता है मर्दों को अगर आप वो एक घंटा भी देते ना तो चिड़चिड़ा जाएंगे। और आपको बता दूं कि ये बहुत मुश्किल और उनका इस पर कोई ना ही तारीफ मिल रही है ना ही रिकग्निशन मिल रहा है, ऊपर से गालियां और खा रही हैं। तो ये बहुत ही गलत है। और आप देख सकते हैं कि जो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स है उसमें भारत जो है वो 127 रहा, यानी कि भारत कितना पीछे है। एक समय पे जहां पे हम औरतों की पूजा करते थे, आज हम सबसे पीछे खड़े हुए हैं, ठीक है ना। तो ये कोई बहुत अच्छी बात नहीं है। सोशल जस्टिस बहुत ज्यादा जरूरी है। हमारे directive principle of state policy, हमारे फंडामेंटल राइट्स में सोशल जस्टिस की बात कही गई है। तो कोई भी प्रोग्रेसिव Society में समाज में न्याय होना, स्पेशली औरत और आदमी के बीच में, क्योंकि 50% औरत है 50% आदमी है, तो ये बहुत ज्यादा it is very very important, चाहे जो भी उनका सोशियो Economic बैकग्राउंड हो, कास्ट, क्रीड या फिर जेंडर हो। देखिए, हम एक डाइवर्स नेशन है और आपको पता ही है, और सोशल जस्टिस सिर्फ कोई एथिकल इंपरेटिव नहीं है बट कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट है। ये होना ही चाहिए, सबको आपको न्याय देना पड़ेगा। और इसमें सबसे जरूरी है जेंडर इक्वालिटी। जो आप आदमियों को दे रहे हो वही औरतों को दो। सिंपल सी बात है कि जिन देशों में औरतों को पूरे राइट्स मिलते हैं वो देश बहुत डेवलप्ड है। जिन देशों में औरत और आदमी जो है वो इक्वल रहते हैं, उनकी भागीदारी इक्वल रहती है, वो देश बहुत डेवलप्ड है। मैं मेघालय गया था, बहुत ही डेवलप्ड एक स्टेट है। वहां पे ज्यादातर काम औरतें करती थी, लगभग सारे ही काम औरतें करती थी। पेट्रोल पंप पे औरतें वहां पे, दुकानों में औरतें हैं। और देखिए उस राज्य को जाके एक मेघालय विजिट करिए, वो एक कहते हैं ना कि एक आ, आ, मिसाल है वो बाकी राज्यों के लिए, ठीक है ना। तो जो जेंडर इनइक्वालिटी है, ठीक है, ये एक बहुत ही बड़ा इशू है। अब इसमें डिस्क्रिमिनेशन, स्टीरियोटाइप्स, तुम्हारा जन्म तो खाली बच्चे पैदा करने के लिए हुआ है, तुम तुम क्या पढ़ लिख के करोगे, तुम तो यही जो तुम कर रही हो यही करो, घर चलाओ, रोटी पकाओ, यही करो। तो इस तरीके से जो चीजें होती हैं that is not good. अब इसमें सेक्सुअल एजुकेशन गैप भी है, ठीक है, ये बहुत बड़ा सोशल इशू है। देखिए, जेंडर इनइक्वालिटी में एक बहुत, अगर सेक्सुअल एजुकेशन होगी प्रॉपर तो आप ये समझिए कि जेंडर इनइक्वालिटी कम होती जाएगी, और ये गैप हमारे यहां बहुत ज्यादा है। अजीब बात है कि भारत सेक्स को ओपनली डिस्कस नहीं करता और फिर भी हम दुनिया के 140 करोड़ के आबादी वाले देश है। भारत में सबसे ज्यादा सेक्स हो रहा है, ठीक है ना।
यहां पे बुरी हालत है समझ लीजिए, क्योंकि इसको दबाया, वही ओशो बोलते थे कि तुम जिस चीज को दबाने की कोशिश करोगे ना वो फटेगी, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि जो तुम फीलिंग को दबा रहे हो, पूरा समाज ये कोशिश कर रहा है, भाई यही तो समाधि समाधि का यही रास्ता है। उस परमेश्वर का जिस इंसान ने प्यार नहीं किया वो कभी परमेश्वर को पा ही नहीं सकता। यही उन्होंने उस किताब में लिखा था और वो किताब सबको बतानी चाहिए, पढ़नी चाहिए। अब आपको बता दूं कि Sex education है क्या। सबसे पहले तो Sex education एक प्रोसेस है कि आपको बताया जाए ह्यूमन सेक्सुअलिटी के बारे में, औरत और मर्दों के बारे में। अब एक बहुत ही शानदार मूवी आई थी ओ my God. भाई एंशिएंट आप खजुराहो के मंदिर देखो, उसमें यही था कि जी भर के देख लो, जी भर के देख लो, जब मन भर जाए तो अंदर आ जाना। तुम्हारा जो बाहर का जो तुम्हारा ढांचा है ना वो ऐसे ही है, और जब उससे तुम तृप्त हो जाओ तो फिर अंदर आना, अंदर तुमको भगवान मिलेंगे। तो बेसिकली हमारी बहुत ओपन Society रही है और आज इतनी रिग्रेसिव Society हो गई है हमारी कि क्या बताएं। तो सेक्सुअल एनाटॉमी, ठीक है, शरीर के बारे में, फिजियोलॉजी के बारे में, रिप्रोडक्शन के बारे में, ये चैप्टर तो ऐसे पढ़ाया जाता है और यहां पे जो बच्चे बड़े हंसते हुए दिखाई देते हैं, बल्कि आप बचपन में ही अगर स्कूलों में इसको सही से पढ़ाया जाए ना तो जो सेक्सुअल क्राइम होते हैं बहुत कम हो जाएंगे, होंगे ही नहीं। ज्यादातर सेक्सुअल क्राइम इसीलिए होते हैं क्योंकि अनअवेयरनेस है, भयानक अनअवेयरनेस है, ठीक है। फिर सेक्सुअल हेल्थ के बारे में बहुत ज्यादा जरूरी है, रिलेशनशिप्स के बारे में, और उसके बाद इससे रिलेटेड टॉपिक्स के बारे में। It's all Sex education, ठीक है ना। एक बहुत बड़ा टर्म है जिसमें काफी ज्यादा टॉपिक्स आते हैं, लेकिन कोर गोल यही है कि एक्यूरेट और प्रॉपर इंफॉर्मेशन इंडिविजुअल्स के बारे में दी जाए ताकि हमको अच्छे से समझ आए कि ये पूरा प्रोसेस क्या है, ये क्या होता है। बेसिकली इंसान की बॉडी को ही समझना है यहां पे बस, ठीक है, इसी को ही समझना है ताकि एक रिस्पेक्ट जाके, एक म्यूचुअल रिस्पेक्ट जागे, ठीक है। तो Sex education जो है अब सबसे जरूरी इसमें स्कूल्स होते हैं और ये बहुत जल्द जो है इसकी शुरुआत कर देनी चाहिए। हमारे यहां जब तक जितना इसको डिले किया जाएगा ना उतना ही हमारा समाज परेशान होगा, ठीक है। तो इसको बहुत ही कम उम्र में ही, मतलब आप ये समझिए कि जब बच्चा पहली या दूसरी में जाए ना तभी उसको बताने चाहिए। भाई सिगमंड फ्रॉइड ने बोला था कि तीन चार साल से ही बच्चे सेक्सुअली मैच्योर होना शुरू हो जाते हैं। तो आपको बताना पड़ेगा और उनके लेवल पे बताएं, ठीक है, उनके लेवल पे बताएं क्या क्या हो सकता है और उसको धीमे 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 आगे ले जाए। अगर आप इतनी मैच्योरिटी दिखाएंगे तो बच्चे भी मैच्योर होंगे, और अगर आप उनसे सारी चीजें छुपाएंगे तो इधर उधर जाएंगे, गलत चीजें पढ़ेंगे, गलत चीजें सीखेंगे और उनमें एक गुस्से, एक फ्रस्ट्रेशन की भावना जो है वो पैदा होगी, ठीक है ना। तो यही चीज है। फिर कम्युनिटी सेंटर्स भी बड़े इंपॉर्टेंट है कि ये कम्युनिटी सेंटर्स आपको बताएं। जैसे एक बहुत बढ़िया डॉक्टर क्यूटेरस है ना, वो काफी ज्यादा खुल के इस पे बात करते हैं, काफी फेमस भी हो रही है, उनकी किताब भी मैंने पढ़ी तो बहुत ही शानदार। उसके बाद फिर हेल्थ केयर फैसिलिटीज, ये भी जो लॉन्च पैड हो सकते हैं Sex education के, ठीक है, जो हेल्थ केयर फैसिलिटीज है। अब आपको बता दूं कि जैसे इसमें होता है ये है कि अगर आप बचपन से ही बताना शुरू कर दें कि प्रॉब्लम्स क्या क्या हैं तो बहुत सारे चीजों को लेके भी इंसान अवेयर हो जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे जब बच्चा बच्चा पहले के जमाने में अगर बच्चा पैदा नहीं होता था तो सारा का सारा जो दोषारोपण है, ठीक है, वो औरत पे डाल दिया जाता था। लेकिन एक्चुअल में 50 परसेंट औरत 50 परसेंट मर्द। कई केसेस में ये पता चलता था कि भाई वो मर्द जिसका स्पर्म काउंट कम है। एक मैं केस सुन रहा था, ठीक है, अजीब गरीब केस था, और ये वही बता रही थी, मैं पॉडकास्ट देख रहा था, तो उसमें बता रही थी कि एक बार एक कपल थे, उनके बच्चा नहीं हो रहा है, ठीक है, और ये थोड़ा सा ये पुराना, मतलब ये तकरीबन 15-20 साल बाद पुरानी है, तो अब उनके बच्चा नहीं हो रहा है, बड़े परेशान भाई, सात सालों के बच्चा नहीं हुआ, बच्चा नहीं हुआ। तो फिर भैया दोनों कपल्स को बैठाया गया, डॉक्टर ने पूछा बच्चा क्यों नहीं हो रहा है, तो एक्चुअली हस्बैंड बता रहा था कि आ, हो नहीं रहा, प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है, क्योंकि हमको लगता है कि आ, हम लोग सही तरीके से रिप्रोड्यूस नहीं कर पा रहे। तो बोला कि सही तरीका क्या है, तो बोला कि अरे कुछ नहीं, जो बेली होता है ना, तोंद, ठीक है, वहां से हम इंसर्ट कर रहे हैं, आप समझ रहे हो। तो वो अपना, क्योंकि बच्चा पेट से निकलता है तो ये बेली से ही, तो बोला कि ये सर पकड़ के बैठ गए कि भाई ये क्या है। तो अब ये नहीं होगा अगर प्रॉपर एजुकेशन दी जाएगी, अगर प्रॉपर एजुकेशन दी जाएगी, अगर बताया जाएगा तो ये नहीं होगा। और इसमें आपको शरीर के बारे में ही बताना है, ठीक है, आप शरीर के बारे में बताओ। Reproduction is a very very important, हर जगह रिप्रोडक्शन ही है भाई, पूरा नेचर ही रिप्रोडक्शन है। मोर जो पंख फैला के नाचता है वो मोरनी को आकर्षित करने के लिए ही नाचता है, समझ रहे हो। तो ये भूल जाओ, हम सेक्स के बीचों बीच, जैसे ओशो कहते थे, उसी के बीचों बीच रह रहे हैं, ठीक है। और बाकी पीयर एजुकेटर्स, ठीक है, जो बहुत जैसे हम लोग हैं, वो भी ये इस चीज के बारे में ज्ञान बांट सकते हैं और बता सकते हैं कि कितना ज्यादा जरूरी है। सेक्सुअल अब्यूज होता है, बहुत लोगों के साथ हुआ है। अब अगर आप बचपन से ही बच्चों को यह बताना शुरू कर दो गुड टच क्या है, बैड टच क्या है, तो सेक्सुअल अब्यूज भी कम होगा। सेक्सुअल अब्यूज का इतना बुरा असर पड़ता है बच्चों के ऊपर कि वो, अनुराग कश्यप एक बहुत बड़े डॉक्टर है, वो बताते हैं कि अभी भी वो ट्रॉमा है, वो आखिरी तक रहता है पूरा। आप ये समझ लीजिए कि जो आपके साथ बचपन में होता है ना, बहुत ही एक पूरा एक घाव के तरीके से वो जिंदगी भर आपके साथ चलता है, राइट। तो ये चीज है। फिर उसके बाद लेक्चर्स हो सकते हैं, इसमें डिस्कशंस हो सकते हैं, रोल प्लेइंग एक्सरसाइज हो सकती है, ठीक है, ये भी बहुत सही है। और उसके बाद मल्टीमीडिया प्रेजेंटेशन हो सकते हैं, इसको आप बहुत ही इनोवेटिव तरीके से बता सकते हैं, एनिमेटेड फॉर्म में आप बच्चों को दिखा सकते हैं ताकि बच्चे सीखे, है ना। और कोई मजाक की बात नहीं है, फिर जब क्राइम होगा तो फिर लेके बैठे रहना सर कि क्या हो गया क्या हो गया, ठीक है, पकड़ लेना सर। तो वही बता रहे हैं कि इसकी नीड इस समय बहुत ज्यादा है और ये डिपेंड करता है एज पे, नीड्स पे, लर्नर्स क्या चाहते हैं, जिस तरीके से लर्नर चाहता है आप उस तरीके से बताएं, उनको सिखाएं। और अगर कोई नहीं भी, मेरे ख्याल में तो हमारे नेताओं को इसमें बात करनी चाहिए, ये सबसे ज्यादा जरूरी है। सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज, कितने सारे इंफेक्शंस होते हैं जो एसटीआई होते हैं, इनके बारे में नहीं पता, एसटीडीज के बारे में नहीं पता। तो it is very important, क्योंकि अल्टीमेटली भाई यहां पे हो क्या रहा है, एक आदमी जो है वो इतना कमा रहा है पैसा, क्यों? क्योंकि उसकी अच्छी शादी हो, है ना, उसकी खूबसूरत लड़की से, और लड़की जो है वो इतना संवर के जा रही है, क्यों? क्योंकि उसको वो रिझा सके मर्दों को। तो नेचर का ही हिसाब किताब चल रहा है यार, रिझा नहीं है बस, हम जानवर नहीं, हम जानवर ही थे पहले। तो जानवर जो है वो नाच के या अपना वो अपनी जो कहते हैं मतलब वो लड़ के अपनी जो डोमिनेंस है वो साबित करते हैं। और हम लोग कैसे अपनी डोमिनेंस साबित करते हैं? हम लोग पैसा कमा के डोमिनेंस साबित करते हैं, ठीक है, ताकि हमारी शादी हो सके, ताकि हम रिप्रोड्यूस कर सके, ठीक है, ताकि हम सेक्सुअल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हो सके। तो भाई हो यही रहा है, लेकिन हम उसको मानने के लिए तैयार नहीं है। तो ये चीज है हेल्दी रिलेशनशिप्स के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है ये, it is very important. Communication skills, consent और सेक्सुअल ओरिएंटेशन। अब मैरिटल रेप की कितनी बात चलती है, है ना, और अगर आपको प्रॉपर Sex education दी जाए तो मैरिटल रेप की बात ही कभी नहीं उठेगी, कोई भी ऑफेंस की बात नहीं उठेगी, है ना। तो सबसे पहले क्यों इसकी जरूरत है? 50% लड़के और लड़कियाँ, सोचिए आधे आधे, ये रिपोर्टेड केस है, आधे से ज्यादा लड़के और लड़कियाँ, लड़के भी लड़कियाँ भी सेक्सुअल अब्यूज फेस करते हैं मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन और चाइल्ड डेवलपमेंट के हिसाब से। अब जो टीनेज प्रेगनेंसी है, अब वही बता रहे ना कि एजुकेशन है नहीं, कॉन्ट्रासेप्टिव्स कौन से यूज करने हैं, सेफ सेक्स कैसे करना है, क्या क्या रेपरकशंस हो सकते हैं, जिसकी वजह से one of the highest rate teenage pregnancies के हमको देखने को मिलते हैं, ठीक है। 16 मिलियन, लगभग 1.5 करोड़ टीनेजर्स जो हैं, दो प्रेग्नेंट हो जाती हैं वो, ठीक है, जो लड़कियाँ होती हैं, नॉलेज नहीं है उनको सेक्सुअल हेल्थ के बारे में, कॉन्ट्रासेप्शन के बारे में, जो कि एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। फिर उसके बाद एसटीआई, एचआईवी हो जाता है, सिफिलिस, गोनोरिया हो जाता है। अब अगर एजुकेशन, प्रॉपर एजुकेशन होगी तो फिर इनको पता चलेगा कि हाँ ये भी दिक्कतें हैं, इसको कैसे अवॉइड करना है। जेंडर बेस्ड वायलेंस, औरतों के साथ कितना ज्यादा वायलेंस होता है, सेक्सुअल अब्यूज भयानक होता है। आप किसी भी औरत से पूछ लीजिए कि एक ना एक टाइम पे उसने ये झेला ही होगा, ठीक है। तो अगर आप एजुकेट करेंगे स्पेशली यंग लोगों को, तो हेल्दी रिलेशनशिप्स देखने को मिलेगी, रिस्पेक्ट देखने को मिलेगी, कंसेंट देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो ये चीज है। फिर उसके बाद टैबूज एंड स्टिग्मा, बहुत ज्यादा शेम है। अब अजीब बात है, आप भारत में देखिए, वही बता रहे हैं कि भारत बढ़ता ही जा रहा है, सात सात दस दस बारह पंद्रह पंद्रह बच्चे लोगों ने पैदा किए हैं और यहाँ पे सेक्स की बात नहीं कर रहे हैं। मतलब इससे बड़ा दोगलापन कोई हो ही नहीं सकता। और भारत, मैंने क्या बताया कि भारत वही देश है जहाँ से कामसूत्र निकला, भारत वही देश है जाके खजुराहो के, एलोरा के टेम्पल्स। तो आप ये समझिए कि भारत में सेक्स को बहुत ओपनली डिस्कस किया जाता था, है ना, ये बहुत जरूरी भी था। लेकिन फिर उसके बाद तो it is, it becomes very difficult कि एक्यूरेट इंफॉर्मेशन हमको मिल जाए। अब जिन लोगों से हम एक्यूरेट इंफॉर्मेशन लेते हैं वो कितना गलत है। पॉर्न, बहुत लोग भाई छुप छुप के पॉर्न देखते हैं, भारत सबसे आगे है पॉर्न देखने में, ठीक है, और उसमें क्या चल रहा है क्या, वो तो वायलेंस को सीधा सीधा प्रमोट करता है, तो ये सही नहीं है, ठीक है। तो बेनिफिट क्या है सेक्सुअल एजुकेशन की बात करें तो सबसे पहले तो जेंडर रिस्पेक्ट, ठीक है, कि आपको ऑपोजिट सेक्स के लिए रिस्पेक्ट आएगी, तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट है। और ये जैसा कि बताया कि रिलेशनशिप्स के लिए इंपॉर्टेंट। उसके बाद जैसे L G B T Q है कि इतना ज्यादा हम मतलब कितने प्रदर्शन हो रहे हैं कि इनको नहीं रहना, ये फलाना धमाका, है ना। तो उसके में भी आपको जब आप बॉडी को समझेंगे तो उसमें भी आपको रिस्पेक्ट देखने को मिलेगी। फिर उसके बाद जो रिस्की बिहेवियर्स होते हैं, ठीक है, कई बार फ्रस्ट्रेशन होता है, कई बार सेक्सुअल अब्यूज होता है, कई बार वायलेंस होता है। इनफैक्ट आपको बता दूं कि, अ, टेड बंडी बायोग्राफी, वो मतलब उनकी नेटफ्लिक्स पे एक डॉक्यूमेंट्री, इतना वायलेंस हुआ, इतना रेप हुआ, जब बहुत सारे लोगों को इंटरव्यू किया गया कि आपने रेप, तो मैक्सिमम लोगों का यह मानना था कि भाई हमने पॉर्न देखा है, ठीक है, तो वो इस हिसाब से। उसके बाद फिर डेमोक्रेसी को, भाई देखो सबसे बड़ी बात यह है कि एम्पैथी, एम्पैथी एक ऐसी फीलिंग है ना जो कि हर किसी में होनी चाहिए। और जब आप सेक्सुअल एजुकेशन लेते हो तो आपके अंदर एक विनम्रता, क्योंकि आपको पता है कि अच्छा हमारी बॉडी ऐसे काम करती है, ठीक है, तो चीजें होती हैं। लेकिन चैलेंजेस कितने हैं? चलो सबसे बड़ी बात यह है कि पहली बात तो जो राज्य है वो Society के अगेंस्ट नहीं जाना चाहते, लेकिन समाज किसने बना, मैंने क्या बताया कि जो हमने पहले समाज बना था वो तो तोड़ दिया है, अब ये कैसा कट्टर समाज के हम तरफ जा रहे हैं। आप देख लो जहां पे सेक्स को बहुत दबाया जाता है वहीं पे पॉपुलेशन सबसे ज्यादा है, ठीक है। तो स्टेट्स जो है वो कई बार ओपनली इसको डिस्कस नहीं करती क्योंकि उनको लगता है कि बहुत ही गलत है, बहुत ही इमोरल है, बहुत ही इनअप्रोप्रिएट है, ठीक है। तो बेस्ट यही कि इसको साइलेंस कर दो। लेकिन ये पॉपुलेशन एक्सप्लोजन है भाई, पॉपुलेशन फटती जा रही है, हम मर जाएंगे एक दूसरे से लड़के, रिसोर्सेज कम है, पॉपुलेशन, हम कोलैप्स के कगार पे हैं। ये एक सिविलाइजेशन का कोलैप्स है क्योंकि इतनी पॉपुलेशन, अब मेडिकल फील्ड इतनी ज्यादा डेवलप हो गई है कि इंसान बहुत जी रहा है, मर कम रहा है, तो लगातार लोग बढ़ते जा रहे हैं, रिप्रोड्यूस कर रहे हैं, बढ़ रहे हैं, रिप्रोड्यूस कर रहे हैं, बढ़ रहे हैं, और इसकी वजह से हमारी धरती और सब कुछ बर्बाद। अब होगा क्या, एक टाइम ऐसा आएगा जब हम बहुत ज्यादा पॉपुलेशन पे, हालांकि वैसे देखा जाए तो पॉपुलेशन हमारी स्टेबल होना शुरू हो जाएगी, ठीक है, बट फिर भी एक टाइम ऐसा आएगा जब रहने की जगह, पैर रखने की जगह नहीं होगी और फिर होंगे झगड़े। तो प्रॉब्लम है, पॉपुलेशन कोलैप्स बड़ा डेंजरस होता है, ठीक है। गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ जो है उन्होंने तो Sex education schools में रिफ्यूज कर दिया, बहुत बढ़िया, वह तालियां बजाइए आप अपने लिए, ठीक है। आप इतनी बड़ी दिक्कतें अपने लिए पैदा कर रहे हो और आने वाले समाज के लिए पैदा कर रहे हो। ऑर्थोडॉक्स माइंडसेट, ठीक है, कि जो जिस तरीके का ऑर्थोडॉक्स, जैसे कंजर्वेटिव एटीट्यूड होता है, है ना। अब इसकी वजह से जैसे कई बार आपने सुना होगा कि जब मेंस्ट्रुएशन आता है तो, अ, किचन में काम नहीं करना चाहिए, ये नहीं छूना चाहिए, मंदिर में क्यों भाई क्यों? देखिए कुछ पर्टिकुलर मंदिर तंत्र में है ऐसा, खैर उसमें फिलहाल मैं नहीं जाता, बट आप ये समझिए, बट ऐसा थोड़ी नहीं कि कुछ नहीं कर सकते, ये सब तो कोरी बकवास, इससे कोई रिलेशन ही नहीं है भाई साइंस का। कहां आपकी बॉडी कैसी है और क्या है, there is nothing like that. अब जबरदस्ती आप उसको जस्टिफाई कर रहे हो, तो ये लैक ऑफ अवेयरनेस की वजह से है, क्योंकि अवेयर नहीं है यहां पे कोई, ठीक है, ये चीज है। और बहुत सारे जो सेक्सुअल एजुकेशन है उनको लगता है कि ये इमोरलिटी, भाई इमोरलिटी वो कर रहे हैं जो इसको नहीं, जिसको छुपा रहे हैं लोगों से। क्योंकि यही मैंने क्या बताया, यही मैं आपको एक बहुत बढ़िया एग्जांपल बताता हूं कि एक मैं जानने वाले मेरे बहुत बड़े ज्ञानी, इतने बड़े पंडित बनते थे अपने आप को कि अरे भैया हमसे बड़ा तो पंडित कोई नहीं है, ये सब नहीं करना चाहिए, प्यार व्यार क्या है, है ना, सनातन, सनातन को रिस्पेक्ट करो, सनातन समझ लो पहले, ठीक है।
एक दिन क्या हुआ कि मेरे दोस्त के पास मैसेज आया, है ना, तो उसमें था कि भाई साठ लाख रुपए दो, साठ हजार कुछ ऐसे ही थे, उसने इग्नोर कर दिया। फिर उसके बाद व्हाट्सएप पे मैसेज आया, व्हाट्सएप पे जो बहुत बड़े पंडित या अपने आप को बन रहे थे ना, उनका पूरा एक न्यूड वीडियो था। किसी लड़की ने उनको फंसाया, उन्होंने अपनी नंगी फोटो भेज दी, नंगा वीडियो बना के, और उसके बाद उसको ब्लैकमेल कर रहे थे उनको। ये चल रहा है। मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि जो बाबा बड़े कहते थे कि नहीं नहीं ये नहीं करना चाहिए, वो वही रेप में फंसे हुए हैं, है ना। तो ये हिसाब किताब है। तो फर्जी की बातें हैं सब। और रिसोर्सेज कंस्ट्रेंट, ठीक है, बहुत सारे स्कूल्स में ऐसा है कि उनको adequate quality of sex education वो नहीं, क्योंकि एक तो टीचर उतने एजुकेटेड नहीं है, ना ही उनके पास इतने संसाधन है। और एक ऐसा है ना, होता है ना कि देखिए, जैसे मैं यहां पे बात कर रहा हूं, आपको ये देखने का नजरिया है कि आप इसको क्या ट्रीट करते हैं। भाई देखो, ये हमारी बॉडी है और ये है, तो अब आप उसको अगर वल्गैरिटी से जोड़ दोगे ना तो आपको गंदा ही लगेगा या झिझक होगी। आपको बताना ऐसे है, मान लो कि आपके जैसे प्रोस्टेट कैंसर होता है तो हम बताते हैं ना कि प्रोस्टेट कैंसर है, ब्रेस्ट कैंसर है या ये प्रॉब्लम है, बताना पड़ता है। अब हम छिपा दे, नहीं नहीं हम तो बात नहीं करेंगे इसकी, हम बंद, हम तो प्राइवेट पार्ट की बात ही नहीं कर सकते, क्या फिर मजा है, क्या फिर आपको प्रॉब्लम, फिर तो आप मर जाओगे। तो बात इतनी सी है कि ये डिपेंड करता है कि आप डिलीवरी कैसे कर रहे हैं, कोई इंसान कैसे बता रहा है इसके बारे में। तो आप उसके लिए ना ना उतने क्वालिफाइड टीचर्स हमको मिलते हैं तो वो भी थोड़ा बैक ऑफ कर पाते हैं, ना ही उनको प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाती है, ना ही मटेरियल्स है। तो ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। ज्यादातर स्कूल्स जो है वो सिर्फ बायोलॉजिकल एस्पेक्ट पे फोकस करते हैं, और इसीलिए आप देखिए आजकल स्कूलों में ना बहुत बदतमीजियां हो रही हैं। छोटे छोटे बच्चे, बारह तेरह साल के बच्चे क्या कमेंट पास कर रहे हैं, क्या जो चल रहा है ना, मेरे तो आंखों देखा है सब, वो ये समाज पता नहीं कहां जाके रुकेगा। तो इस समय इसकी बहुत ज्यादा जरूरत है, ठीक है ना। फिर उसके बाद वोकैबुलरी, कि भाई किस तरीके से क्या आप वोकैब जो है वो डिस्कस करेंगे। जैसे बहुत सारी चीजें हम Hindi में, मैं भी यहां पे Hindi में नहीं बोल सकता, है ना, हमको अंग्रेजी यूज करनी चाहिए। तो वो भी एक बड़ी दिक्कत है कि भाई आपने सेक्स को ऐसा बना दिया है ना, ऐसी ऐसी चीजों से इसको गाली गाली देनी है तो भैया सेक्स का इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है, प्राइवेट पार्ट का इस्तेमाल कर रहे हैं, है ना। तो अब बात इतनी सी है कि आपने ऐसी ऐसी चीजों से जोड़ दी हैं कि प्रॉब्लम है, बट फिर भी वोकैब्स है, बहुत सारे संस्कृत वर्ड्स है, इंग्लिश वर्ड्स का आप यूज कर सकते हो, ठीक है। नहीं तो फिर उसके बाद पॉलिटिकल will. अब देखिए पॉलिटिक्स हमारी ऐसी है कि भाई वो जनता के हिसाब से चलती है और जनता को जो सही लगे वही सही है। तो प्रॉब्लम यह है कि जनता अभी चाहती है सेक्स पे बात ना हो तो ना हो। सरकार ने हालांकि इनिशिएटिव लिया, ऐसा नहीं है, जिसकी ऐसे अभी adolescent reproductive and sexual health strategy ये इन्होंने जो है बनाई थी। फिर नेशनल एडोलेसेंस हेल्थ प्रोग्राम ये सब इन्होंने बनाया हुआ है, ठीक है। लीगल रिकॉग्निशन की अगर बात करते हैं तो कैलकाटा हाई कोर्ट जजमेंट ने ऑलरेडी ये बोला था कि जो बच्चे हैं they have right to access sexual education, बहुत ज्यादा जरूरी है। फिर कमिटी जो है वो बैठाई गई थी एक कि भाई ये जो डिस्क्रिमिनेशन इतना ज्यादा हो रहा है इसको जो है वो हटाया जाए। फिर क्या अब करना चाहिए, सबसे पहले तो वे फॉरवर्ड क्या है।
कि यहाँ पे एडवोकेट करो जितना ज्यादा हो सके। It is very very important कि आप इंक्लूसिव एजुकेशन पे जाओ, सारी चीजें उसमें इंक्लूड करो। जिस तरीके से History, Geography, बायोलॉजी पढ़ाते हो, उसी तरीके से आप Sex education भी पढ़ाओ। That is very very important. तो इससे क्या होगा, एक सोशल जस्टिस एजुकेशन अगर आप ऐसे करते हो तो कास्ट और जेंडर बेस्ड कॉन्फ्लिक्ट खत्म हो सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद टीचर्स, टीचर्स ही पढ़ाएँगे, तो एक ऐसा प्रोग्राम चलाओ, हाईली ट्रेंड टीचर्स को नहीं, मतलब टीचर्स को बोलो उनको ट्रेन करो, हाईली ट्रेंड बनाओ, ताकि वो समाज को बता सके कि ये कितना ज्यादा जरूरी है। और उसके बाद vocabulary, it is very important, regional vocabulary, कि किस भाषा में आप, अंग्रेजी नहीं, अंग्रेजी आपको बहुत गाँव वालों को नहीं समझ में आती है, ठीक है, तो अंग्रेजी नहीं, उन्हीं की भाषा में वहीं से ही पकड़ो और उनको ट्रेन करो और उन्हीं की भाषा में वो बताए कि भाई ये ये करिए तो आपको बहुत फायदा होगा, ठीक है, ये चीज है। Community engagement, it is very also important कि जो कम्युनिटी है ऐसी बनाई जाए, एक तो Environment अच्छा, supportive environment has to be done. फिर उसके बाद कम्युनिटी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहती है, क्योंकि हम समाज में ही रहते हैं और कम्युनिटी समाज का ही एक स्वरूप है। तो अगर कम्युनिटी के थ्रू कोई भी काम हो रहा है ना तो बहुत ही शानदार हो सकता है, ठीक है। तो इसमें कम्युनिटी लीडर्स, गार्जियंस, पेरेंट्स, हर कोई इन्वॉल्व हो सकता है, ताकि हम इसको ओपनली डिस्कस कर सके। और अपडेट्स और इवैल्यूएशन, ठीक है, landscape of sexual education is dynamic, बहुत ज्यादा डायनेमिक है, ठीक है। तो आप इसमें लगातार अपडेट करिए, इवैल्यूएट करिए, साथ ही साथ अपने आप करिकुला में जो आपका, अ, अ, स्कूल्स में प्र-, मतलब जो भी आपका सिलेबस है उसमें इसको, और मुझे तो लगता है बहस करवाइए, डिस्कशन करवाइए और प्राइज रखिए कि इतना प्राइज मिलेगा डिस्कशन में, और ये लोकल लेवल्स पे होना चाहिए, वो भी बहुत ज्यादा मदद करेगा। तो ये लेक्चर था दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, it is very very important, but, uh, कहीं ना कहीं हम इसमें पिछड़ते जा रहे हैं और इसका खामियाजा हमको भुगतना पड़ रहा है। तो this is Siddhant Agnihotri signing off.